Hello guys, कैसे हो आप सभी फ्रेंड्स। सर्दियां आ रही हैं, सर्दी के मौसम में हर घर में गाजर का हलवा ज़रूर बनता है। बट फ्रेंड्स, मेरे घर में ज़्यादातर चुकन्दर का हलवा बनता है जो बहुत टेस्टी है। तो मैंने सोचा क्यों ना फ्रेंड्स आप लोगों के साथ इसकी रेसिपी शेयर की जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Welcome back to my channel Ghar ka Zaika with Khushbu. इसके लिए ढाई सौ ग्राम चुकन्दर लेंगे, उसे छील कर अच्छी तरह से वॉश कर लेंगे और किसी ग्राइंडर की सहायता से कद्दूकस कर लेंगे। कद्दूकस किया हुआ थोड़ा मोटा साइज़ का होना चाहिए और इसे हम साइड में रख देंगे। अब एक पैन लेंगे, गैस ऑन करेंगे। अब उसमें कद्दूकस किया हुआ चुकन्दर ऐड करेंगे। अब उसमें एक कप दूध ऐड करेंगे, या फिर जितना इसमें दूध की ज़रूरत हो आप उतना दूध इसमें ऐड कर सकते हैं। मैं आपको एक चम्मच घी में बीट रूट्स का हलवा बनाकर दिखाऊंगी, क्योंकि घर का जायका विद खुशबू में जो दिखता है वही पकता है। जब दूध उबलने लगे तो उसे आँच को धीमा कर कर उसे चलाते रहिएगा और जब दूध आधा हो जाए तो आप एक दो इलायची कूट कर हलवे में डालिएगा। हलवे में इलायची का पाउडर डालने से हलवा का टेस्ट और अच्छा लगेगा। इसे चलाते रहिएगा और जब दूध पूरी तरह आधी हो जाए तो आप उसमें चीनी ऐड करिएगा। चीनी आप अपने टेस्ट के अनुसार भी ऐड कर सकते हैं और चीनी को मेल्ट होने तक चलाते रहिएगा ताकि नीचे से चीनी लगे ना। अब उसमें ड्राई फ्रूट ऐड करिएगा और उसे चलाइएगा। जब चीनी पूरी तरह से मेल्ट हो जाए तो आप उसे नीचे से चलाते रहिए और हलवा को नीचे से ही चलाते रहना चाहिए। अब उसमें पचास ग्राम खोया ऐड करेंगे।
Friends देखिए, एक चम्मच घी इसमें डालिएगा और इसे खूब चलाते रहिए जब तक ये घी छोड़ ना दे। और हाँ, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। देखिए हलवा कितना सुंदर लग रहा है, लग रहा है जैसे इसे हम अभी ही खा लें, बट वेट करना होगा क्योंकि अभी हलवा थोड़ा और पकेगा। अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ इसे लाइक और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में शेयर कीजिए। और कुछ पूछना हो या फिर सजेशन देना हो तो प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। देखिए हलवा अपना घी छोड़ने लगा। हलवा अब पूरी तरह से तैयार है। अब हम गैस ऑफ कर देंगे। अब प्लेटिंग करने के लिए एक कटोरी लेंगे, उसमें हलवा को ट्रांसफ़र करेंगे। अब उसे गार्निशिंग करने के लिए कटा हुआ बादाम ऊपर से छिड़केंगे। हलवा तैयार है। वाह, हलवा बहुत ही टेस्टी है। आप इसे एक बार अपने घर में ज़रूर ट्राई करिएगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जब तक खुश रहिए और खुशियाँ बांटते रहिए। Thank you, thank you for watching. Take care and bye bye.